नमस्कार, मेरा नाम है मधुल लांबा और आज हम शुरू करेंगे SSC CHSL का जो पेपर हुआ था मार्च 2023 के अंदर, उसके मैथ्स के जो क्वेश्चन हैं उसको हमने एक मॉक टेस्ट के रूप में बनाया है, जिसे हमने क्लास में पहले मॉक टेस्ट के रूप में दिया प्रत्येक स्टूडेंट को करने के लिए, और उसके अब हम वीडियो सोल्यूशन आपको देंगे। इन वीडियो सोल्यूशन के अंदर हम आपको ट्रिक भी बताएंगे और बहुत ही आराम से क्वेश्चंस को समझाएंगे कि पेपर में क्वेश्चंस को कैसे डिजाइन करा जाता है आज के समय में। क्या पेपर का लेवल बहुत हाई होता है, क्या पेपर का लेवल बहुत लो होता है या मिड लेवल होता है, तो इन सब चीज़ों को समझेंगे। स्टार्ट करते हैं। CHSL का पेपर है ये 9 मार्च का, शिफ्ट 1 है ये, 2023 में हुआ था ये पेपर, अभी लेटेस्ट पेपर है सबसे ज़्यादा। स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। If secant theta plus tan theta is equals to 5, then what is the value of secant theta minus tan theta? Now ये क्वेश्चन बहुत ही इजी है, आप बिना पेन उठाए भी इसका आंसर दे सकते हैं। इसका आंसर होगा 1/5। नाउ ये 1/5 क्यों होता है? देखिए, हमने आपको क्लास में पढ़ाया हुआ है इस चैप्टर को, ट्रिग्नोमेट्री को। सबसे पहले आपको एक आइडेंटिटी याद होगी कि सीकेंट स्क्वायर थीटा माइनस में tan square theta, इसकी वैल्यू 1 होती है, आपको पता होगा। जैसे मैं आपको पता है कि a square minus b square किसके बराबर होता है, आप कहोगे सर a plus B और a minus B. मैं इस आइडेंटिटी को इसमें खोल सकता हूं। मैं बोल सकता हूं कि secant theta plus tan theta और secant theta minus tan theta minus में tan theta, इसकी वैल्यू 1 है। नाउ मुझे इसकी वैल्यू 5 दे रखी है, secant theta plus tan theta की वैल्यू मुझे 5 दे रखी है। अब ये चीज़ यहाँ पर मल्टीप्लाई हो रही है तो वहाँ जाके क्या हो जाएगी, डिवाइड हो जाएगी। अर्थात मेरा जो आंसर आया वो क्या आ गया, secant theta minus tan theta is equals to में 1/5। और ये इस क्वेश्चन का क्या हो गया, आंसर हो गया। अब ये तो इसकी एक्सप्लेनेशन होगी, लेकिन आपको पता होना चाहिए कि अगर कभी भी secant theta plus tan theta की वैल्यू x होती है तो secant theta minus tan theta is equals to 1/x होता है। वो क्यों होता है मैंने आपको बता दिया है। तो ये नेक्स्ट टाइम अगर क्वेश्चन आता है, क्योंकि पहले भी बहुत बार ये क्वेश्चन आ चुका है, तो अगर ये नेक्स्ट टाइम आता है तो आप ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, ये अलजेब्रा का क्वेश्चन है। मुझे कहा गया है कि a plus b plus c की वैल्यू 0 है, a cube plus b cube plus c cube minus 3abc की वैल्यू क्या होगी। आप जानते हैं अलजेब्रा के जो ये पैटर्न के सवाल होते हैं हमने सारे बना रखे हैं, और इस क्वेश्चन का आंसर आप बिना पेन उठाए दे सकते हैं। इसका आंसर है 0। ये 0 क्यों होता है, आप यहाँ पर इसको सॉल्व भी कर सकते हैं आइडेंटिटी लगा के, लेकिन मैं यहाँ पे आइडेंटिटी नहीं लगवा रहा हूँ, वो बेसिक्स में बहुत बेसिक में चला जाएगा। हम यहाँ पर ए की वैल्यू को पुट कर रहे हैं 1, बी की वैल्यू को पुट कर रहे हैं 1 और सी की वैल्यू को पुट कर रहे हैं -2। देखिए 1 plus 1 2 minus 2 is equals to 0। Now मैं इधर पुट करके दिखा रहा हूँ आपको, ये 1 का क्यूब 1 प्लस 1 का क्यूब 1 प्लस -2 का क्यूब, -2 का क्यूब, माइनस में 3 इंटू 1 इंटू 1 इंटू में -2। नाउ ये कितना हो गया हमारे पास 1 प्लस 1 माइनस में 8 माइनस में हमारे पास हो गया 6। अब ये माइनस माइनस प्लस हो गया, यानी 2 माइनस 8 प्लस में 6, यानी मेरा आंसर क्या हो गया 0। तो मैंने आपको एक क्वेश्चन पढ़ा रखा है क्लास के अंदर कि कभी भी अगर a plus b plus c 0 हो जाएगा तो a cube plus b cube plus c cube minus 3 abc की वैल्यू क्या होती है, 0 होती है। तो इस क्वेश्चन का आंसर हो गया। तीसरा क्वेश्चन काफ़ी इजी क्वेश्चन है। Find the area of the triangle whose length is 13 inches, 15 inches and 14 inches. तो मैं इसमें हीरोइन फॉर्मूला लगाऊंगा और मेरा आंसर आ जाएगा। Now heroine formula क्या होता है, रूट में S, S minus A, S minus B और S minus C। और ये S कैसे निकलता है, इसे सेमी पेरीमीटर कहा जाता है। तो A plus B plus C upon में 2, यानी कि 13 प्लस 15 प्लस 14 अपॉन में 2। 3 और 5 8, 8 और 4 12, 2 और 1 3, 3 और 1 4। तो 42 को 2 से डिवाइड कर दिया, कितना हो गया 21 हो गया। 21 होगी हमारे पास S की वैल्यू। ना इधर पुट कर देंगे हम लोग, रूट में 21, 21 में से ए ये था तो 13 गए, हमारे पास बच गए 8। फिर 21 में से 15 गए, कितने बच गए 6, और 21 में से 14 कितने बच गए 7 बच गए। आप इसको सॉल्व करेंगे, आंसर आ जाएगा। ये हो गया 7 इंटू 3, ये हो गया 4 इंटू 2 और ये हो गया 3 इंटू 2 और इंटू के अंदर ये वाला 7। तो ये वाला 7 और ये वाला 7 एक बाहर देके चला गया, 3 ये वाला एक बाहर देके चला गया, और ये हमारे पास 2 एक बार आ गया और 2 एक बार आ गया, यानी कि हमने मल्टीप्लाई कर दिया 21 को 4 के साथ, that is 84। तो राइट आंसर इस क्वेश्चन का क्या हो गया हमारे पास 84 हो गया। तो हीरोइन फॉर्मूला लगाया है, बहुत ही बेसिक सा क्वेश्चन था। नेक्स्ट क्वेश्चन, अब ये सिंप्लीफिकेशन का क्वेश्चन है, बहुत ही आसान सा क्वेश्चन है। हमसे कह रहे हैं what is the value of this particular equation. तो हम कुछ नहीं करेंगे, हम मुँह जुबानी भी कर सकते हैं, आप कर भी सकते हैं, ईजी क्वेश्चन है। 13 इंटू 10 130, 130 प्लस 25, ये हो गया 155। 44 को हमें मल्टीप्लाई करना है 12 के साथ, माइनस करने हैं हमें 155। देखिए बहुत ध्यान से देखिएगा, हमने 4 को 2 से मल्टीप्लाई करा, 8 आएगा, 8 में से 5 गए तो आखिरी में 3 आएगा। अब 3 वाला ये ऑप्शन तो है नहीं, तो हमने इसको काट दिया। ये तो तरीका ऐसे भी कर सकते थे, नहीं तो हम इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो हमने 44 को सबसे पहले 10 से मल्टीप्लाई करा तो 440 एक हो गया, और 44 को 2 से मल्टीप्लाई करा कितना हो गया 88 हो गया। तो 8 और ये 12, 528 हो गया, माइनस करेंगे 155, आपको क्या आंसर मिलेगा यहाँ से 373। तो ये आपकी कैलकुलेशंस हैं, आप कितनी जल्दी कर सकते हैं, ठीक है। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है और ज्योमेट्री का एक बेसिक सा क्वेश्चन है, काफ़ी बार एग्जाम में आ चुका है। कहते हैं length of a chord is 13 centimetre whose radius is 17 centimeter, what is the distance of this chord from this center? Now हम थोड़ा समझते हैं कि ये कॉर्ड क्या होती है। मान लीजिए कोई बंदा बिल्कुल बेसिक से पढ़ रहा है तो उसको पता होना चाहिए कि कॉर्ड क्या होती है और रेडियस क्या होता है। देखिए सर्कल के दो किसी भी दो जो पॉइंट्स को जो रेखा छूती है उसे हम कॉर्ड कहते हैं। जैसे आप यहाँ देख रहे होगे, अगर मैं इसको ए नाम दे दूँ और इसको ए बी नाम दे दूँ, दोनों कोनों को जोड़ रही है, इस रेखा को कॉर्ड कहते हैं, ठीक है। अच्छा, जो कॉर्ड है, जो सबसे बड़ी जो कॉर्ड होती है किसी भी सर्कल की, वो उसका डायमीटर होगी, वो सेंटर से पास करेगी। जरूरी नहीं है कि कॉर्ड सेंटर से ही जाएगी, कॉर्ड कहीं से भी जा सकती है, ठीक है। हाँ, जो सेंटर से जाएगी वो सबसे बड़ी कॉर्ड होगी, डायमीटर। रेडियस क्या होता है? पॉइंट से लेकर सर्कल तक की दूरी। अब इस क्वेश्चन में जो मुझे रेडियस दे रखा है वो तो मुझे 17 दे रखा है, और इस पूरी कॉर्ड की जो मुझे लेंथ दे रखी है वो मुझे दे रखी है 30। तो जहाँ पे सेंटर पे पॉइंट करेंगे तो 15 इधर हो गया और 15 इधर हो गया। याद रखिएगा जो ये जो यहाँ पे 90 डिग्री का एंगल बन गया, ठीक है। तो ये 17 और ये 15, तो ये कितना रहा होगा? 8 रहा होगा। कितना रहा होगा? 8 रहा होगा। तो जो सेंटर है इसका वो 90 डिग्री का एंगल बनाता है उस कॉर्ड को जहाँ पे वो काटेगा, तो उसने बनाया इसको 90 डिग्री पर, और ट्रिपल होता है 17, 15 और 8। तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या हो गया? 8 हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन, ये बहुत ही आसान सा क्वेश्चन है। कहते हैं person sells wheat at a profit of 25%। एक व्यक्ति 25% पे किसी चीज़ को बेचता है, लाभ कमाता है। कहता है अगर वो उसके सेलिंग प्राइस को 40 कम कर देगा तो उसको 25% का लॉस हो जाएगा। तो कहते हैं बताइए इनिशियल सेलिंग प्राइस क्या था, ठीक है। इसको करने के बहुत सारे तरीके होते हैं, लेकिन मैं आपको एक तरीका बता रहा हूँ, बहुत आसान सा तरीका है, वो भी रेशियो वाला मेथड लगाएंगे। देखिए 25% की वैल्यू क्या होती है, तो आप कहेंगे सर 25% की वैल्यू होती है 1/4। तो पहले केस में क्या हुआ, उसने 4 रुपये की चीज़ पे 1 रुपया लाभ कमाया, तो वो कितने रुपये की बेचेगा? 5 रुपये की। ये मेरा ओरिजिनल कॉस्ट प्राइस है और ये मेरा ओरिजिनल सेलिंग प्राइस है। ओके, now अब उसने 40 रुपये कम कर दिया उसको, यानी कि उसको 25% का घाटा होगा, तो इसकी फ्रैक्शन में 1/4 होगी, मतलब 4 रुपये की चीज़ होगी तो वो 3 रुपये की बेचेगा। ये मेरा न्यू कॉस्ट प्राइस और ओल्ड कॉस्ट प्राइस तो सेम ही रहेगा, तो मैंने इक्वल्स टू लगा दिया। अब ये क्या हो गया मेरा न्यू सेलिंग प्राइस। Now ये 5 रुपये की चीज़ बेच रहा था पहले, अब ये चीज़ बेच रहा है 2 रुपये की, लेकिन क्वेश्चन में कितने की कम बेचनी है? 40 की। तो 2 को अगर मैं 20 से मल्टीप्लाई कर दूंगा तो 40 आ जाएगा। पूरे क्वेश्चन को मल्टीप्लाई कर दिया, यानी कि इस क्वेश्चन में जो ओरिजिनल कॉस्ट प्राइस था वो था 80 रुपये का, ओरिजिनल सेलिंग प्राइस था वो था 100 रुपये का, और जो न्यू जो मेरे पास सेलिंग प्राइस आया है वो आया है मेरे पास 60 रुपये का। तो इसका जो राइट आंसर है वो कितना हो गया? 100 हो गया।
नेक्स्ट क्वेश्चन, ये है कंपाउंड इंटरेस्ट का क्वेश्चन। कहते हैं हमें 14,000 रुपीज़ के ऊपर 2 साल का चक्रवृद्धि ब्याज बताना है। तो देखिए बहुत सारे तरीके होते हैं इसको करने के, हम 2-1 वाला मेथड लगा रहे हैं कि 2 साल का ब्याज होता है 21। कितना ब्याज होता है? 21। सबसे पहले हमने 14,000 का 10% निकाल लिया, तो 14,000 का 10% होते हैं 1,400 रुपये, और फिर 1,400 रुपये का 10% कितने रुपये होते हैं? 140 रुपये। इसको यहाँ मल्टीप्लाई कर दिया, ये हो गया 2,800 रुपया। इसको यहाँ मल्टीप्लाई कर दिया, ये हो गया 140, यानी टोटल कितना हो गया 2940। ये क्वेश्चन का आंसर हो गया। आप कोई भी तरीका लगा सकते हैं, ठीक है। 4 तरीके होते हैं कंपाउंड इंटरेस्ट के, कोई भी तरीका आप लगा सकते हैं जो मैंने क्लास में आपको समझाया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, ये भी ट्रिग्नोमेट्री का सवाल है, ये दूसरा सवाल है जो क्लर्क के पेपर में आया है ट्रिग्नोमेट्री के ऊपर। देखिए सबसे पहले आपको पता होगा, आपने कक्षा 10वीं में सीखा होगा कि पंडित बद्री प्रसाद हर हर भोले, सोना चांदी तोले चांदी सोना चांदी। मैं इनको बता रहा हूँ जिनको बिल्कुल ही बेसिक नहीं पता है ट्रिग्नोमेट्री का, ठीक है। Now cot theta क्या होता है? कॉट थीटा होता है बेस अपॉन में परपेंडिकुलर, यानी ये जो है ना ये बेस है और ये क्या है, परपेंडिकुलर है। और आपको ट्रिपलेट पता होगा 5, 12 और 13 का, यानी इस क्वेश्चन के अंदर जो हाइपोटेन्यूज है ना वो 13 है। नाउ मुझे कॉस स्क्वायर वाई बताना है, कॉस स्क्वायर वाई बताना है। अब कॉस की वैल्यू होती है बेस अपॉन में हाइपोटेन्यूज, यहाँ पर बेस कितना है 12, हाइपोटेन्यूज कितनी है 13, तो मैंने इसका स्क्वायर कर दिया और जैसे ही मैंने इसका स्क्वायर कर दिया मेरे को मिल गया 144 अपॉन के अंदर 169, जो कि इस क्वेश्चन का आंसर था, ठीक है। लेकिन अगर आप इस क्वेश्चन को ध्यान से देखेंगे तो इसमें हुआ क्या है, आपसे ना कॉस पूछा गया, तो कॉस एक्चुअली में होता क्या है, वो तो बी होता है, और वहां पर बी कितना था 12 था, यानी कि ऊपर जो आएगा वो 12 का स्क्वायर होगा और 12 का स्क्वायर केवल एक ही ऑप्शन में था। तो इस क्वेश्चन का बिना पेन उठाए भी आप आंसर दे सकते थे, that is 144 upon में 169। नेक्स्ट क्वेश्चन, ये जो क्वेश्चन है ये पाई चार्ट के ऊपर क्वेश्चन है। पहले क्वेश्चन पढ़ लेते हैं कि कुछ स्कूल दे रखे हैं हमें जिसमें लड़कियां पढ़ती हैं PQRSTU, जिसमें टोटल जो बच्चे हैं वो 3000 हैं और हमसे पूछा जा रहा है कि P और R में कितने बच्चे पढ़ते हैं। Now see जो हमारे पास चार्ट है, ठीक है जी, तो ये दे रखा है हमें पूरा का पूरा चार्ट आपके सामने आ गया। मतलब मैं ये कह सकता हूँ कि पूरा चार्ट 100% का होगा और 100% की वैल्यू 3000 के बराबर होगी, यानी कि 1% की वैल्यू कितनी हो जाएगी, आप कहोगे सर 30। आपसे इस क्वेश्चन में पूछा गया है P और R की, तो P है मेरे पास 17 और R है मेरे पास 31, तो 17 और 31 मुझे दोनों ही जोड़ के बताने हैं, that is 48। P और R का टोटल बताना है और 48 को हमने मल्टीप्लाई कर दिया 30 के साथ, तो इसका आंसर क्या हो गया 1440 is the right answer. Okay, बहुत आसान सा क्वेश्चन था।
नेक्स्ट क्वेश्चन, बहुत ही सरल सा सवाल है। हमें J1 upon J2 बताना है और J1 के अंदर हमें क्या करना है, हमें एवरेज लेनी है P की और J2 में क्या लेनी है, एवरेज लेनी है Q की। अच्छा, मैं एवरेज मान लीजिए इसका टोटल आया x और ये टोटल 5 है, तो x by 5 करूँगा और यहाँ पे भी x by 5 करूँगा। तो मैं 5 लिखता ही नहीं हूँ, एवरेज करूँ टोटल करूँगा, क्योंकि रेशियो बनाने तो वो सेम ही आएगा। तो हम सीधा ऐड ऑन ही कर देते हैं इसको। ओके, सीधा ऐड ऑन करेंगे। हाँ, अगर एक का होता कि एवरेज लेनी है और दूसरी नहीं होती तो करना पड़ता। चलिए टोटल करते हैं इसको, 100 और ये 80, 180, 180 और 40, 220, 220 और 40, 260। ये आ गया हमारे पास 260। अपॉन में कितना हो गया 5, ये इसकी एवरेज होगी J1 की। अब J2 पे आएंगे 30, 150, 110 और ये भी 260 हो गया, अपॉन में 5, तो आप इसको काटेंगे, आंसर क्या आ जाएगा 1। सवाल खत्म हो गया। टोटल करते तब भी आंसर आ जाता। नेक्स्ट क्वेश्चन, बहुत आसान सा क्वेश्चन है, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है। रेडियस दे रखा है हमें दो सर्कल का 12 और 5 सेंटीमीटर और उनके बीच की जो दूरी है वो 25 सेंटीमीटर है। कहते हैं डायरेक्ट कॉमन टेंजेंट जो होती है उसकी लेंथ बताइए क्या होगी। तो बहुत ही सरल सा सवाल है। देखिए दो हमारे पास ये सर्कल है, ये जो सर्कल है सर इसका जो रेडियस है वो 12 है और जो इसका रेडियस है वो 5 है और इन दोनों के बीच की जो दूरी जो है वो 25 है और हमसे ये कॉमन टेंजेंट पूछी जा रही है इसकी क्या होगी इसकी लेंथ। तो इसके लिए एक डायरेक्ट फॉर्मूला होता है, क्लास में मैंने आपको बताया था कि फॉर्मूला कैसे बनता है। हम कुछ नहीं करेंगे, distance between the centres minus में रेडियस 1 माइनस रेडियस 2 का होल स्क्वायर, यानी कि इस क्वेश्चन को मुंह जुबानी भी किया जा सकता था, डायरेक्ट फॉर्मूला बेस्ड क्वेश्चन है। Now distance कितना दे रखा है हमें 25, तो 25 का स्क्वायर कितना हो गया 625, 12 में से 5 गए 7 यानी कि 49 और ये रूट कर दिया। ये होता है 576 और 576 किसका रूट होता है 24 का। तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या हो गया 24। नेक्स्ट क्वेश्चन, बहुत ही सरल सा क्वेश्चन है, बंदा मुंह जुबानी बता सकता है। कहता है angle subtended by a chord X Y on the centre of a circle is 180 degree. Now कुछ इस तरीके से बनेगा 180 डिग्री का एंगल, और 180 डिग्री का एंगल बन रहा है तो आपसे पूरी की पूरी वो कॉर्ड कहाँ से जा रही है, सेंटर से जा रही है, यानी कि डायमीटर ही कॉर्ड का काम कर रही है। ओके, डायमीटर ही कॉर्ड का काम कर रही है और हमसे रेडियस पूछ रहा है। तो अगर कॉर्ड की लेंथ 36 होगी तो उसकी रेडियस की लेंथ कितनी हो जाएगी 18। सवाल खत्म हो गया। Got it. Next question, हमें एवरेज एज दे रखी है 30 स्टूडेंट की 15 ईयर्स। कहते हैं it was observed that while calculating the average age the age of a student was taken as 15 year instead of 9 years. Okay, तो कहते हैं बताइए करेक्ट एवरेज एज क्या होगी। देखिए अगर इस क्वेश्चन को बेसिक से करते हैं तो मैं आपको बताऊंगा कि 30 बच्चे हैं और उनकी 15 की एवरेज है, तो 30 को 15 से मल्टीप्लाई करा हमारे पास 450 आ गया, ये टोटल आ गया। लेकिन बाद में पता चला The age of a student was taken as 15 year, हमने 15 ईयर ले ली इंस्टेड ऑफ 9, मतलब सही थी 9 और रॉन्ग थी 15, तो 15 वाली को माइनस कर देते हैं हम लोग और रॉन्ग वाली को ऐड कर देते हैं, जो राइट वाली है उसको ऐड कर देते हैं, रॉन्ग वाली को माइनस कर देते हैं। यानी कितना हो गया हमारे पास, ये हो गया 450 माइनस में 6, यानी कि ये हो गया 444। ये हमारे पास वैल्यू आ गई। अब हमें 30 बच्चों की एवरेज बतानी थी, तो हमने इसको 30 से क्या कर दिया, डिवाइड कर दिया। ठीक है जी, एक तरीका तो ये है। दूसरा तरीका क्या है, देखिए मैं आपसे कहूँ एवरेज तो 15 ही है, फर्क कितने का आया, तो आप कहोगे सर 15 तो मुझे क्या करने हैं, माइनस करने हैं जो रॉन्ग वाले हैं, और राइट वाले 9 मुझे ऐड करने हैं, तो ये 6 का फर्क आया। ये जो 6 है ना, ये जो 6 आया हमारे पास, ये प्रॉपर 30 लोगों में बट जाएगा। जो 6 है हमारे पास प्रॉपर 30 लोगों में क्या होगा, ये बट जाएगा। तो जब हम इसको बांट देंगे तो हमारे पास 0.2 के आसपास की वैल्यू बनेगी जो माइनस करनी पड़ेगी, क्योंकि ये माइनस के अंदर ही है। 0.2 आएगा ना, क्योंकि जिसको सॉल्व करेंगे तो हमारे पास 0.2 आ जाएगा। तो 15 में से हमने 0.2 माइनस कर दिए, तो हमारे पास आंसर क्या हो गया, 14.8। Got it. तो इसको इस तरीके से किया जाता है कि जो रॉन्ग वाले हैं उसको आप माइनस करेंगे और जो राइट वाले हैं उनको हम ऐड करेंगे। तो जो अगर वैल्यू प्लस में आ रही है तो ऐड करेंगे एवरेज निकालने के बाद, और माइनस वाले तो माइनस कर देंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन बहुत ही सरल सा क्वेश्चन है, टाइम एंड डिस्टेंस का सवाल है। कहता है कार ट्रैवल करती है 60 kilometre at a uniform speed. कहते हैं अगर उसकी स्पीड को हम 8 बढ़ा देंगे तो उसको 2 घंटे कम लगेंगे। तो पूछ रहे हैं यूनिफॉर्म स्पीड क्या होगी। अगर मैं आपसे बोलूँ कि डिस्टेंस अपॉन में स्पीड माइनस डिस्टेंस 1 अपॉन में स्पीड 1, तो ये 2 घंटे का फ़र्क आ रहा है। दोनों तरफ ही मैंने 60 किलोमीटर ट्रेवल करा है, यहाँ पे स्पीड x रही होगी, यहाँ पर मैंने करा है x plus 8, और ये 2 घंटे का फ़र्क आ गया। जब मैं इसको सॉल्व करूँगा, देखिए 60 मैंने कॉमन ले लिया, ऊपर रह गया x plus 8 minus में x, यहाँ पर ये 2 और ये एक्स स्क्वायर प्लस में 8x, ये कट गया, ये इससे कट गया, ये हो गया 240 x square plus 8x। इस क्वाड्रेटिक इक्वेशन को सॉल्व जब हम करेंगे तो 240 है, तो 240 हमें बनाना है। तो हम आपसे 240 के अगर पूछेंगे कि हमें बनाना है इसको 8x square, sorry x square plus 8x minus में 240। ओके, हो गया। तो मैं ये कह सकता हूँ कि एक बन जाएगा हमारे पास x plus 20 और एक बन जाएगा x minus 12। गलत तो नहीं कह रहा हूँ, 20 इंटू 12 करूँगा 240 आएगा, 20 में से 12 के 8 आएगा। हमने बना दी क्वाड्रेटिक इक्वेशन, तो ऐसे x का मान कितना हो जाएगा, 12 हो जाएगा। तो इस क्वेश्चन का आंसर हो गया 12। लेकिन एग्जाम में इस सवाल को ऐसे नहीं करना है, बिल्कुल भी नहीं करना है। हम कैसे करेंगे, देखिए हमें कितने घंटे का फ़र्क आ रहा है, 2 घंटे का फ़र्क आ रहा है, आ रहा है 2 घंटे का फ़र्क। ये कितना है, 60 है। मैंने ना कोई ऑप्शन ले लिया यहाँ से, मैंने ले लिया 12, ठीक है 12 ले लिया। तो 60 को 12 से डिवाइड करा तो मुझे 5 घंटे लगेंगे।
कितने घंटे लगेंगे? 5 घंटे। अगर मैं स्पीड 8 बढ़ा दूंगा तो पहले स्पीड 12 थी, अब 8 जोड़ दूंगा तो 20 हो जाएगी, और 20 को जब मैं 60 से डिवाइड करूंगा तो 3 घंटे आएगा। कितने घंटे का फर्क आ गया? 2 का, और क्वेश्चन में भी 2 का था। तो हम इस क्वेश्चन को ऑप्शन से भी कर सकते थे। नेक्स्ट क्वेश्चन बहुत ही सरल सा क्वेश्चन है। टीना किसी काम को कर सकती है 12 दिन में। टीना किसी काम को कर सकती है 12 दिन में, और मीना किसी काम को कर सकती है 15 दिन के अंदर। कहते हैं दोनों ने ठेका लिया है, टीना और मीना ने, 18,000 रुपये का। तो बताइए मीना को कितने पैसे मिलेंगे? ये इनके डेज का रेशियो है, तो जो इनको वेज मिलेगी वो इनकी एफिशिएंसी के हिसाब से मिलेगी। तो ये 15 और ये 12, अगर मैं इसकी रेशियो बना लूँगा तो ये बनेगी 5 और ये बनेगी 4। अब 5 और 4 9 रुपये का ठेका मिलेगा। क्वेश्चन में 18 का मिल रहा है, तो हमने 2000 से मल्टीप्लाई कर दिया, इसको भी कर दिया, यानी मीना को मिलेंगे कितने? 8,000 रुपये। इस क्वेश्चन का आंसर हो गया। मीना को मिलेंगे इस क्वेश्चन के अंदर 8,000 रुपये और टीना को मिलेंगे 12,000 रुपये। तो ऑप्शन थोड़ा सा चेंज है, ऊपर चला गया वो गलती से। हाँ, हमसे मीना का अमाउंट पूछा गया तो मीना को मिलेंगे 8,000 रुपये। नेक्स्ट क्वेश्चन बहुत आसान क्वेश्चन है। 20% of P is added to 40% of Q, the result is 80% of Q। हमने इसको वहां जाके माइनस कर दिया। 20% of P is equals to 40% of Q। Percent से परसेंट कट गया, P हो गया हमारे पास 2 और Q हो गया हमारे पास 1, 2 और 1 हो गया। हमसे क्या पूछ रहे हैं? P is what percentage of Q, P is what percentage of Q, तो मल्टीप्लाई कर देंगे, आंसर कितना हो गया? 200%। Next question profit and loss का क्वेश्चन है, बहुत ही आसान क्वेश्चन है। 2/5 of the market price is equals to 5/8 of the selling price. कहते हैं डिस्काउंट कितने परसेंटेज था। सॉल्व कर लेते हैं हम इस क्वेश्चन को। MP हो गया हमारे पास 25 और SP कितना हो गया हमारे पास 16। 25 रुपए की चीज़ थी, 16 में बेच रहे हैं, 9 रुपये का डिस्काउंट दिया और मार्केट प्राइस पे देंगे 100 रुपये पे। आंसर कितना हो गया इसका? 36%। नेक्स्ट क्वेश्चन, ये रेशियो का सवाल है और ये सवाल बिल्कुल क्लास में से आया हुआ क्वेश्चन है। आप रेशियो की अगर PDF देखेंगे तो बिल्कुल प्रीवियस ईयर क्वेश्चन SSC का। देखिए PQRSTU हमें रेशियो में दे रखा है और ये 2/5 है। मैंने आपको बताया था जब कांस्टेंट वैल्यू हमें लेनी होती है, जैसे ये 4P है, ये 3R, ये 7T है, ये भी 4Q, ये 3S और ये 7U है, तो जो क्वेश्चन है वो इसका आंसर होगा। यानी कि अगर ये 2/5 है तो ये भी क्या हो जाएगा? 2/5 हो जाएगा। तो इस पर हम क्वेश्चन में ज़्यादा टाइम नहीं ख़राब करने नहीं। अगर आपको ऐसे लॉन्ग टर्म से करना है तो P, R और आप T की वैल्यू 2 पुट कर लीजिए, Q, S और U की वैल्यू 5 पुट कर लीजिए।
नेक्स्ट क्वेश्चन, हमें एवरेज दे रखी है 32, 34, 38, 21, 26, एक्स की जो एवरेज है वो 30 है। कहते हैं बताइए एक्स की वैल्यू क्या होगी। तो हमने आपको एक तरीका बता रखा है कि मैं अगर आपसे बोलूँ कि जो एवरेज है वो 30 है, कितनी एवरेज है ये 30 है, 32 और 30 में कितने का फ़र्क आया, तो ये +2 है, ये +4 है, ये +8 है, ये माइनस का 9 है और ये माइनस का क्या है, ये 4 है। ठीक है, 2 और 4 6, 6 और 8 14, तो ये प्लस का क्या हो गया हमारे पास 14 हो गया, और ये माइनस का कितना हो गया हमारे पास 13 हो गया। तो हमारे पास यहाँ पर कितने का फ़र्क आ गया, हमारे पास फ़र्क आ गया प्लस के 1 का। किसका फ़र्क आ गया हमारे पास, प्लस का आ गया 30 का। अब <coughs> ये जो है ये +1 है, ये +1 है और हमें इसको 0 करना है, तो यहाँ पर मुझे क्या वैल्यू रखनी पड़ेगी 29। क्या वैल्यू रखनी पड़ेगी 29, क्योंकि जब मैं यहाँ पे 29 रखूँगा तो यहाँ पे -1 का फ़र्क आएगा, तो ये +1 और ये -1 क्या हो जाएगा यहाँ पर आपका 0। तो इस x की वैल्यू क्या थी यहाँ पर 29 थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास बार ग्राफ का क्वेश्चन है, बहुत ही आसान सा क्वेश्चन है। कहते हैं the average saving of all companies is what percentage average expenditure of all companies. तो हमें सेविंग पहले देखनी पड़ेगी ऐड करके, 600 और 1600, 2200, 2200 और 1200, 3400, 3400 और 600, 4000, और ये कितना हो गया हमारे पास 4800। यानी 4800 तो मेरे पास क्या आ गई, टोटल सेविंग आ गई। 4800 जो है मेरे पास ये टोटल सेविंग है। ठीक है, अब अगर हम बात करें एक्सपेंडिचर की तो 200 और 800 1000, 1400, 1000 और 600 1600, 2000 और 2000 2000 4000। ठीक है, अगेन मैं इसमें भी आपकी एवरेज नहीं ले रहा हूँ क्योंकि उसका कुछ रीज़न ही नहीं बनता एवरेज लेने का। हमसे पूछ रहे हैं सेविंग कितनी परसेंटेज है एक्सपेंडिचर के, तो सेविंग है 4800 और ये हमारे पास 4000 है, मल्टीप्लाई बाय 100, answer is 120। Got it. Next question, हमसे पूछा जा रहा है जो हिस्टोग्राम दे रखा है 60% से ऊपर नंबर कौन लेके बैठे हुए हैं, तो फटाफट सब ऐड कर लेते हैं। 2 और 2 4, 4 और 12 हमारे पास 16, 16 और 9 25, 25 और 25 50, यानी टोटल बच्चे तो 50 हैं। अब 60 से ऊपर वाले कितने हैं, 25 बच्चे ये हैं और 9 बच्चे ये हैं। 25 और 9 कितने होते हैं, 34। परसेंटेज बनाने के लिए 100 से मल्टीप्लाई, आंसर is 68। Next question, आप एक क्वेश्चन देख पा रहे होंगे ये वाला, कहता है रेडियस जो है इस व्हील का वो 14 सेंटीमीटर है। कहते हैं अगर वो 10 चक्कर लगाएगा तो कितना वो ट्रैवल कर लेगा। Got it.
नाउ आपको पता होगा अगर उसको एक चक्कर लगाना है तो उसको अपना सर्कमफ्रेंस चलना होगा, यानी कि 2 पाई आर, और 10 चलेगा तो पूरे का पूरे आ जाएंगे हमारे पास, यानी 2 22 बटे में 7, आर की वैल्यू मेरे पास 14 है, इंटू के अंदर 10। हमने इसको सॉल्व कर लिया, हमारा आंसर आ गया 880। क्वेश्चन खत्म। तो जब एक चक्कर लगेगा तो वो अपना सर्कमफ्रेंस जो है वो ट्रेवल करेगा पूरा का पूरा। नेक्स्ट क्वेश्चन ट्रिग्नोमेट्री का सवाल है और ये तीसरा क्वेश्चन है जो ट्रिग्नोमेट्री का पेपर में पूछा गया है। अब हमारे पास ये इक्वेशन है एक, और cosecant square, secant square, cos square और tan square, हम चारों की वैल्यूज अलग अलग आएंगी जब कोई भी वैल्यू पुट करेंगे एक्सेप्ट 45 डिग्री, क्योंकि वो दो पे सेम हो जाता है। तो हम इस क्वेश्चन के अंदर जो थीटा है ना वो हम पुट करेंगे 30 डिग्री। Got it. अब मैं ऊपर आया 1 plus secant square theta, cos जो होता है वो √3/2 होता है, जो कॉस 30 होता है वो √3/2 होता है, तो ये कितना हो जाएगा 2/√3, तो 2/√3 करूंगा तो कितना हो जाएगा 4/3, और मैं नीचे की तरफ आऊँगा तो ये कितना हो जाएगा 3/4। कॉस और सीकेंट उल्टे होते हैं एक दूसरे के। चलिए इसको सॉल्व करते हैं। ये हो गया 7/3, ये कितना हो गया हमारे पास 7, और ये ऊपर कहाँ चला गया 4, तो इस 4 से 7 7 कट गया, यहाँ की वैल्यू होगी 4/3 इंटू साइंस 30 पे क्या होता है, सॉरी 1/4 होता है, 1/2 होता है, तो स्क्वायर करेंगे कितना हो जाएगा 1/4, और ये कितना हो गया पूरे का पूरा 4 ही हो गया। गॉट it, आगे समझ में क्वेश्चन। Now ये हमारे पास 4/3 है, इसको हमने सॉल्व कर लिया, 4 और ये 1 5, 5/4 और यहाँ पे भी 4 है, 5 है, 5 से 5 कट गया, 4 से 4 कट गया, हमारे पास 1/3 आ गया। और आपको पता होगा <coughs> कि tan 30 पे कितना होता है 1/√3, तो 1/√3 करेंगे, स्क्वायर करेंगे तो उसका कितना हो जाएगा 1/3। इस क्वेश्चन का आंसर क्या हो गया tan square A. Next question algebra का सवाल है, बहुत आसान सा क्वेश्चन है। चलिए हम इसको 1 प्लस एक्स स्क्वायर और इसको 1 माइनस एक्स लिख सकते हैं। ये डिवाइड हो रहा है ना, इसको उल्टा करके माइनस कर देते, मल्टीप्लाई कर देते हैं उल्टा करके, और नीचे आइडेंटिटी खोल लेते हैं a square minus b square की। तो एक आइडेंटिटी बनेगी 1 प्लस एक्स स्क्वायर और एक आइडेंटिटी बनेगी 1 minus x square into x 1 minus x 1 plus x. Got it. ये चीज़ इससे कट गई, 1 माइनस एक्स 1 माइनस एक्स से कट गया, ठीक है। ऊपर हमारे पास इसको भी थोड़ा खोल लेते हैं, तो ये हमारे पास बनेगा 1 प्लस एक्स और ये बनेगा 1 माइनस एक्स। यहाँ से माइनस कॉमन ले लीजिए, कट गया ये भी, ऊपर बच गया माइनस एक्स और नीचे बन गया 1 प्लस एक्स का होल स्क्वायर। ठीक है, एक सॉल्व भी कर रहे हैं, सिंप्लीफिकेशन का क्वेश्चन है, तो इसका जो ऑप्शन बनना चाहिए वो बनेगा फर्स्ट, राइट आंसर है फर्स्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन, ये भी <coughs> सिंप्लीफिकेशन का क्वेश्चन ही है। 5/2 हमने लिख लिया पहले यहाँ पर, इसे उल्टा करके लिख दिया, ये डिवाइड हो रहा है, उल्टा करेंगे तो मल्टीप्लाई हो जाएगा, इनटू में 1/5 माइनस 1/5, अगेन उसे उल्टा करेंगे 5/3 और ये कितना हो गया 5/2। ठीक है, इस 5 से इस 5 को काट दिया, इस 5 से इस 5 को काट दिया, हमारे पास यहाँ वैल्यू बची है 5/4 और यहाँ बची है 5/6। तो हमने 5 कॉमन ले लिया ऊपर से, 6 में से 4 गए 2 और नीचे कितना हो गया 6 इंटू 4 24, यानी ऊपर की जो वैल्यू आ रही है वो आ रही है 5/12। ऊपर की जो वैल्यू है इसकी, ये वैल्यू आ गई 5/12। नीचे आएंगे 2/5, डिवाइड है तो मल्टीप्लाई कर देंगे 5 के साथ, माइनस 1/2 into 5/2 into 4/25 plus 1/2 into 5/2 into 1/5। ये 5 से 5 कट गया, यहाँ रह गया 2, ये पूरे 4 से 4 कट गया और ये 5 पे कट गया, ये हो गया 1/5, ये 5 से 5 कट गया, ये कितना हो गया हमारे पास प्लस का 1/4। ठीक है, पहले इसको सॉल्व कर लेते हैं, 4 और 2 8, 8 और 1 9, 9/4 माइनस में 1/5, 45 और 4, इधर बच गया हमारे पास 41 और नीचे कितना हो गया हमारे पास 20। ठीक है, 41 और हमारे पास कितना हो गया 45 माइनस 4 41 और नीचे हमारे पास कितना हो गया 20। तो उसको हमें डिवाइड करना है, इस नीचे की वैल्यू आ गई 41/20। तो सॉल्व कर देते हैं इस इक्वेशन को, इसको, तो 5/12, इधर 41 और इधर आ गया हमारे पास 20। ये हमारे पास कितने पे जाएगा, 3 पे काटेंगे तो ये 5 पे जाएगा, ये 3 पे जाएगा, हमारा आंसर आ गया 25 अपॉन में 123। ये इस क्वेश्चन का आंसर बनेगा, that is third one. I hope आपको ये क्वेश्चन समझ में आ गए होंगे। तो यह 25 सवाल CHSL के क्लर्क के पेपर में आए थे, इन्हें कैसे करना चाहिए था और कौन से क्वेश्चन कितने ज़्यादा आए हैं, तो ये CGL में और आने वाले MTS में आपकी मदद करेगा। बस MTS में एडवांस मैथ्स नहीं आती इतनी ज़्यादा, ट्रिग्नोमेट्री नहीं आएगी, बाकी आ सकता है। धन्यवाद।